Hello friends, welcome to Sarkari Adda. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं आज की गवर्नमेंट जॉब के बारे में। इस वीडियो में आपको इसके बारे में डिटेल में जानकारी दी जाएगी, तो आप इस वीडियो के अंत तक बने रहें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और बात करते हैं पोस्ट की। तो इसमें सबसे पहली वैकेंसी यूपीएससी द्वारा निकाली गई है। इसमें scientific officer, assistant mining geologist और असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव इंजीनियर्स की वैकेंसी निकाली गई है। इसमें इसकी टोटल 34 पदों पर भर्ती की जाएगी। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसके लिए आपको डिग्री या फिर पीजी डिग्री पास होना चाहिए और इसमें आपको सैलरी लेवल 7 की दी जाएगी। जॉब लोकेशन इसकी ऑल इंडिया है। अगर आप इसके बारे में डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो आप इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया और कमेंट बॉक्स में पिन किया गया है। अगली वैकेंसी NIPER Ahmedabad द्वारा निकाली गई है। इसमें आपकी फैकल्टी और नॉन फैकल्टी के पदों पर भर्ती की जाएगी। नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो इसमें नंबर ऑफ पोस्ट 22 है और एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में यहाँ पर कुछ भी जानकारी नहीं दी गई है। सैलरी की बात करें तो इसमें आपको लेवल 9 का वेतन दिया जाएगा और जॉब लोकेशन इसकी ऑल इंडिया है। अगली वैकेंसी IIGM द्वारा निकाली गई है। इसमें प्रोजेक्ट असिस्टेंट फर्स्ट और सेकंड की वैकेंसी निकाली गई है। इसकी टोटल 10 पदों पर भर्ती की जाएगी और इसके लिए आपको डिग्री या फिर पीजी डिग्री पास होना चाहिए। सैलरी की बात करें तो इसमें आपको 25,000 रुपए सैलरी दी जाएगी और जॉब लोकेशन इसकी ऑल इंडिया है। अगली वैकेंसी की बात करें तो अगली वैकेंसी IITM द्वारा निकाली गई है। इसमें आपकी रिसर्च एसोसिएट और रिसर्च फेलो की वैकेंसी निकाली गई है। नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो इसमें आपकी नंबर ऑफ पोस्ट 54 है और एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसके लिए आपको डिग्री और पीजी डिग्री पास होना चाहिए। सैलरी के बारे में यहाँ पर कोई भी जानकारी नहीं दी गई है और इसकी जॉब लोकेशन ऑल इंडिया है। अगली वैकेंसी HQ south command द्वारा निकाली गई है। इसमें आपकी वाशरमैन और ट्रेड्समैन मेट की वैकेंसी निकाली गई है। नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो इसमें आपकी नंबर ऑफ पोस्ट 65 है और इसके लिए आपको मैट्रिकुलेशन पास होना चाहिए। सैलरी की बात करें तो इसमें आपको सैलरी लेवल 1 की दी जाएगी और इसकी जॉब लोकेशन ऑल इंडिया है। अगली वैकेंसी NHM Nashik द्वारा निकाली गई है। इसमें मेडिकल ऑफिसर, लैब टेक्नीशियन और भी कई सारे पदों पर भर्ती की जाएगी। नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो इसमें नंबर ऑफ पोस्ट 104 है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें आपको 12th class पास होना चाहिए और आपके पास डिग्री होनी चाहिए। इसमें अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग क्वालिफिकेशन है। सैलरी की बात करें तो इसमें आपको सैलरी 60,000 रुपए पर मंथ दी जाएगी और इसकी जॉब लोकेशन नासिक है। अगर आप इसके बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो आप इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। इन सभी के पीडीएफ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं और कमेंट बॉक्स में पिन किए गए हैं, तो आप वहां पर जाकर इनका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं।
तो आप लोगों के लिए एक अच्छी खुशखबरी है, अनअकैडमी द्वारा अनअकैडमी सेंटर्स ओपन किया गया है। यहाँ पर कोटा के टॉप एजुकेटर्स द्वारा जो है पढ़ाया जाएगा अनअकैडमी सेंटर पे। यहाँ पर कोटा के टॉप एजुकेटर्स द्वारा क्लासेस ली जाएंगी और अभी इसके एडमिशन स्टार्ट हो चुके हैं। यहाँ पर स्पेशल फीस बेनिफिट आपको दिया जाएगा। अनअकैडमी सेंटर की बात करें तो Unacademy centre 285B Talwandi circle road number 2 Indraprastha industrial area में है। आप इसके सेंटर पे जाके आप अच्छे से पढ़ाई कर सकते हैं। इसके साथ ही बहुत ज़्यादा डिमांड की जा रही है अनबॉक्स 2022 की, तो अनअकैडमी द्वारा दोबारा इसे लॉन्च किया गया है, जिसमें आपको एक साल का प्लान लेना होगा और उसके साथ 6 मंथ का एक्सटेंशन मिलेगा। यानी कि अगर आप 12 महीने का प्लान लेते हैं तो आपको 18 महीने का प्लान दिया जाएगा, Subscriptions दिया जाएगा। उसके लिए क्या करना होगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और कमेंट में पिन किया गया, आप उस लिंक पे क्लिक करें। उसके बाद आप रजिस्टर कर लें। वहाँ पर आपको SR Adda coupon code use करना होगा, जिससे कि इस प्लान पे भी आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिले। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे क्लिक करें। साथ ही अनअकैडमी द्वारा लगभग 4 करोड़ तक की स्कॉलरशिप दी जा रही है UPSC civil service exam combat के लिए। ये एक गेमिफाइड लाइव स्कॉलरशिप टेस्ट है और आप देख सकते हैं 2021 के कई टॉपर जो हैं लगातार Combat में पार्टिसिपेट कर रहे थे, जिनकी अच्छी रैंक आई है, क्योंकि इसमें अनअकैडमी के बेस्ट एजुकेटर्स द्वारा क्वेश्चन तैयार किए जाते हैं। इसमें 56 क्वेश्चन पूछे जाएंगे एक घंटे में। 23 UPSC 2021 toppers जो हैं रेगुलर Combat के यूज़र थे। All India rank 29, all India rank 51, all India rank 107, 321, 438, ये सारे अनअकैडमी Combat के रेगुलर यूजर थे। तो ये Combat जो है 19 जून को सुबह 11 बजे होगा। हर संडे को सुबह 11 बजे होता है। आप इसको फ्री में ज्वाइन कर सकते हैं, कोई भी फीस नहीं ली जाएगी। अच्छा मौका है आप लोगों के लिए अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं। आपको सिर्फ SR Adda code use करना होगा। अब बात करते हैं T20 daily current affair test series की, जो कि प्रशांत धवन सर द्वारा स्टार्ट की जाएगी। ये फ्री टेस्ट सीरीज है यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जाम्स के लिए। 20 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 30 मिनट में आपको सॉल्व करना होगा और इसकी लैंग्वेज हिंदी और इंग्लिश दोनों में होगी। मंडे से फ्राइडे टेस्ट सीरीज चलाई जाएगी 7:30 बजे। इसमें अगर आपकी एक रैंक आती है तो फर्स्ट रैंक, तो आपको 1000 रुपये का अमेजन गिफ्ट वाउचर दिया जाएगा। सेकेंड रैंक को अमेजन गिफ्ट वाउचर 500 रुपये, थर्ड रैंक को अमेजन गिफ्ट वाउचर 250 रुपये। तो अच्छा मौका है, फ्री में ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया और कमेंट में पिन किया गया है। इसके अलावा डॉक्टर महिपाल राठौड़ द्वारा Pathfinder current affair test series चलाई जा रही है, ये भी फ्री है, जिसमें 25 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे जाएंगे 30 मिनट में। लैंग्वेज आपकी जो है हिंदी और इंग्लिश दोनों में है। एवरी सैटरडे ये टेस्ट सीरीज शाम को 5 बजे होगी और अगर आप फर्स्ट रैंकर होंगे तो आपको 1000 का Amazon gift voucher, second ranker को 500 रुपये और थर्ड रैंकर को 250 रुपये का गिफ्ट वाउचर दिया जाएगा। तो ये थी इसकी जानकारी। सारे लिंक्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं, आप SR Adda coupon code use करके ज्वाइन कर सकते हैं और इससे रिलेटेड कोई जानकारी चाहते हैं तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। ये वीडियो देखने के लिए और मेरे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।